MP में चलती ट्रेन में युवती के साथ रेप, जीआरपी ने Bathroom का दरवाजा तोड़ आरोपी को किया गिरफ्तार। Madhya Pradesh में एक युवती कटनी से उचेहरा के लिए ट्रेन में सफर कर रही थी। इस दौरान एक युवक ने उसके साथ रेप की वारदात को अंजाम दिया। पीड़ित ने Satna जीआरपी में रेप की रिपोर्ट दर्ज कराई है। Madhya Pradesh में चलती ट्रेन में रेप की घटना सामने आई है। ट्रेन के एसी कोच में बैठकर यात्रा कर रही एक युवती के साथ युवक ने Bathroom जाने के दौरान मारपीट करते हुए रेप की वारदात को अंजाम दिया। पीड़ित महिला ने Satna जीआरपी में रेप की रिपोर्ट का केस दर्ज कराया। मामले में एक आरोपी मानिकपुर निवासी कमलेश साहू को गिरफ्तार किया गया है। बताया जाता है कि पीड़ित युवती और आरोपी ट्रेन में वेंडर है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक घटना रविवार 10 दिसंबर की शाम की है। कटनी से उचेहरा के लिए मेमू ट्रेन में युवती यात्रा कर रही थी। इसी दौरान जब ट्रेन कटनी से कुछ दूरी पकरिया स्टेशन पर पहुँची, तभी एसी कोच में बैठी हुई युवती Bathroom के लिए गई। इसी दौरान पंकज कुशवाहा नामक एक युवक ट्रेन में चढ़ा और Bathroom में जा घुसा। आरोपी Bathroom का दरवाजा बंद कर युवती के साथ मारपीट करने लगा। इतना ही नहीं, आरोपी ने युवती के साथ रेप की वारदात को भी अंजाम दिया। इसके बाद जैसे ही ट्रेन Satna स्टेशन पहुँची तो युवती ने चिल्लाकर Bathroom का गेट खुलवाया। युवती ने Satna स्टेशन में जीआरपी पुलिस को इस घटना की पूरी जानकारी दी। डीएसपी सारिका पांडे के मुताबिक घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस जब एक्शन में आई तब तक Satna स्टेशन से ट्रेन जा चुकी थी। Satna जीआरपी पुलिस ने स्टेशन मास्टर से बात कर ट्रेन को अगले स्टेशन में रुकवाया। जीआरपी और आरपीएफ की टीम कैमा स्टेशन पहुँची, लेकिन आरोपी ने डर से खुद को Bathroom के अंदर बंद कर लिया। इस दौरान जीआरपी पुलिस ने दरवाजा खुलवाने का प्रयास किया, लेकिन आरोपी ने दरवाजा नहीं खोला। ट्रेन का समय हो रहा था, इसलिए ट्रेन कैमा स्टेशन से रवाना करके फिर रीवा स्टेशन पर Bathroom का दरवाजा तोड़ा गया और आरोपी को बाहर निकालकर हिरासत में ले लिया गया। फिलहाल Satna पुलिस ने आरोपी को कटनी जीआरपी पुलिस को सौंप दिया है। वहीं कटनी जीआरपी पुलिस ने आरोपी के खिलाफ रेप का मामला पंजीबद्ध कर जांच शुरू कर दी है।